Hey guys, welcome back to my channel. आज अपनी फेवरेट पूरी, दाल की पूरी की रेसिपी आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो ये बहुत ही टेस्टी लगेगा, ये मैं गारंटी के साथ कहती हूँ। बस आपको स्टेप्स फॉलो करने हैं। तो देखिए, चने की दाल को मैंने यहाँ पे उबलने के लिए फ्लेम के ऊपर रख दिया है। नमक हल्दी डाला है और फ्लेम को तीन चार सीटी तक, पानी इतना ही डालना है कि आपको बचे ना, यानी दाल भी उबल जाए और आप दाल को बहुत ज़्यादा उबालना भी नहीं है, इतना कि अगर आप इस तरह से हाथ में लेंगे और दबाएंगे तो ये टूट जाए। ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा गला दिया तो उसमें पानी काफ़ी रहता है गलने के बाद। अब यहाँ पे कढ़ाई में तेल डाला है, चार टेबलस्पून तेल जब गर्म हो गया तो इसमें मैंने जीरा डाला है आधा छोटा चम्मच, थोड़ा सा अजवाइन डाला है, हींग डाला है दो तीन चुटकी। कुछ सेकंड्स के बाद इसमें लहसुन अदरक डाला है और लहसुन अदरक अब ज़्यादा रखिएगा मात्रा में तो बहुत अच्छा है। तो मैंने पेस्ट भी डाला है और कटे हुए लहसुन भी डाले हैं। फिर यहाँ पे मैंने बारीक कटा हुआ दो प्याज डाला है और साथ ही साथ इसके साथ हरी मिर्च भी डाली है। हरी मिर्च भी आप तीन चार ले लें, बहुत अच्छा। इसमें जो है ख़ास करके हरी मिर्च, लहसुन, अदरक, ये सब का, इन सब का फ्लेवर जो है ना बहुत अच्छा आता है। अब इसे बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक मैं भूनूंगी। तो अभी आप देखिए गोल्डन ब्राउन हो गया। तो अब इसमें मसाले डाल रही हूँ, थोड़ी सी हल्दी, क्योंकि हल्दी पहले भी डाली थी, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा काला नमक डाला है, धनिया का पत्ता डाला है और फिर से इसे मिक्स कर दिया। फ्लेम को मैंने मीडियम रखा है और यहाँ पे इन्हीं चीज़ों का आपको ध्यान रखना है कि इसे जलाना भी नहीं है बहुत ज़्यादा। और बस यही इसी स्टेज पर अब मैंने यहाँ पे उबला हुआ दाल डाला है। चने की दाल है ये। और अगर दाल में ज़्यादा पानी डाल के उबालेंगे तो पानी तो आपका फिर आप यूज़ करना दिक्कत हो जाएगा आपको, इसलिए उतना ही पानी डालें जितने भी ये उबल जाए और पानी भी सूख जाए। अब ये सब मैं अच्छे से मसालों के साथ मैं भून रही हूँ और भूनते हुए मैं इसे मैश भी करूँगी। लेकिन साथ ही साथ इसमें कुछ और चीज़ें, जैसे मैंने कसूरी मेथी भी डाला है, थोड़ा सा और नमक मैं इसमें डालूँगी, क्योंकि पानी तो थोड़ा बहुत जो कम ना रहे, मैंने टेस्ट करके देखा तो आप भी देखें। उसके साथ ही साथ मैंने इसमें नींबू का रस भी डाला है। नींबू का रस अगर आप ना डालें तो मैंगो पाउडर भी आप इस जगह पे डाल सकते हैं। फिर इसे मिला दिया और फ्लेम को मैंने बंद कर दिया और इसे थोड़ा थोड़ा मैश भी कर देना है दाल को। फिर जब तक वो ठंडा हो रहा था, मैंने आटे, दो कप आटे में नमक डाला है, अजवाइन डाला है, मिलाया और पानी डाल करके इसका आटा गूंध लिया। और गूंदने के बाद इसे भी दस मिनट तक आपको रख देना है, मतलब तुरंत तुरंत कुछ भी नहीं बनाना है, तुरंत तुरंत दाल भी की स्टफिंग भी नहीं करनी है, ना ही आटा गूंदना है। तो दस मिनट के बाद अब देखिए मैं यहाँ लोई लेकर के आटे, सूखे आटे में लपेट करके इसकी लोई जो है वो कटोरी बना रही हूँ, ताकि इसी के बीच में मैं दाल को भर सकूँ।
तो स्टफिंग करने का जो तरीका है वो मैंने पहले भी बताया हुआ है, आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। अब मैं यहाँ पे दाल डाल रही हूँ, दो टेबलस्पून भर करके इसमें मैंने दो से तीन टेबलस्पून डाला। दाल ज़्यादा से ज़्यादा भर कर जब डालेंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगा खाने में, ऐसा नहीं लगेगा कि आप सिर्फ पूरियाँ ही खा रहे हैं। अब अच्छे से इसे पैक करके अब मैं इसे बिल्कुल हल्के हाथों से इसे बेल दूँगी। दबाव दे के बेलने से पूरी जो वो दाल है वो बिल्कुल बाहर आ जाता है फटके, बस हल्के हल्के हाथों से इसे बेलना है। अब तेल गरम हो चुका है, इसमें मैंने पूरी को डाल दिया है और जब एक तरफ से ये गुलाबी हो गया तो इसे मैंने पलट दिया है। तो इसे बिल्कुल गुलाबी होने तक ही फ्राई करना है, पूरी को तलना है। एक तरफ से जब ये गुलाबी हो गया मैंने इसे पलट दिया। अब दोनों तरफ से जब ये गुलाबी हो जाएगा मैं इसे निकाल लूँगी। ये चने की दाल की पूरी चटनी के साथ बहुत टेस्टी लगता है, खास करके धनिया के पत्ते की जो चटनी होती है उसके साथ बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। और ये मेरी फेवरेट पूरी है। अगर आप जैसे मैंने बताया वैसा बनाएंगे, आप इसके स्वाद बिल्कुल आपका अपने मुंह से नहीं जाएगा और आप किसी भी फेस्टिवल पर इसे ज़रूर बनाना पसंद करेंगे। अब चलिए इसे दिखाती हूँ, आप देखिए कितने अच्छे से इसके अंदर स्टफिंग हुई है। तो रेसिपी अच्छी लगे लाइक शेयर कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। देखने के लिए धन्यवाद।